देश की राजधानी दिल्ली में Coronavirus के बढ़ते मामलों से हाहाकार मचा हुआ है। कोरोना को बढ़ने से रोकने के लिए दिल्ली सरकार ने अब वीकेंड कर्फ्यू का ऐलान तो कर दिया है। हालांकि यात्रियों को एक बड़ी राहत देते हुए सरकार ने घोषणा की है कि बस स्टैंड या मेट्रो स्टेशनों पर लंबी कतारों के मद्देनजर इस हफ्ते शहर की बसें और मेट्रो ट्रेन अपनी पूरी क्षमता के साथ ही चलेंगी। सरकार के इस फैसले को लेकर अब Delhi Metro ने ट्वीट कर बड़ी जानकारी दी है। Delhi Metro रेल कॉरपोरेशन ने ट्वीट किया है और लिखा है कि सार्वजनिक सेवा घोषणा DDMA की ओर से जारी किए गए दिशा निर्देशों में के मद्देनजर Delhi Metro 100% क्षमता के साथ चलेगी और अगली सूचना तक किसी भी यात्री को खड़े होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इन बातों का भी ख्याल रखने के लिए कहा गया है। उन्होंने कहा है कि हमेशा मास्क का प्रयोग करना है। मेट्रो और बस में गेट पर खुद को और अपने सामान को जरूर सैनिटाइज करवाएं, यानी कि अगर आप मेट्रो में ट्रैवल कर रहे हैं तो सामान को और खुद को जरूर सैनिटाइज कराएं। लोगों से दूरी बनाकर रखें और मेट्रो में सफर के दौरान खड़े ना रहें। यानी कि पूरी क्षमता के साथ तो मेट्रो चलेगी, लेकिन मेट्रो में खड़े होकर सफर करने की अनुमति नहीं दी गई है। यूपी में कोरोना के मामले अब तेज गति से बढ़ने लगे हैं। पिछले 24 घंटे में राज्य में कोरोना के 900 से ज्यादा नए मरीज सामने आए हैं और कई दिनों बाद यूपी में संक्रमित मरीजों के आंकड़ों में इतना बड़ा उछाल देखने को मिला है। अब बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार हरकत में आ गई है। सरकार ने नाइट कर्फ्यू से लेकर स्कूल बंद करने तक के अहम फैसले ले लिए हैं। वो फैसले क्या लिए हैं वो आपको बता देते हैं। यूपी सरकार की तरफ से कोरोना कर्फ्यू रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक के लिए लागू रहने के आदेश दे दिए गए हैं और ये व्यवस्था 6 जनवरी से लागू कर दी जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि कक्षा 10वीं तक के सभी स्कूलों को बंद करने का फैसला लिया गया है और साथ ही इस अवधि में उनका बच्चों का टीकाकरण जारी रहेगा। लेकिन और जिन जनपदों में एक्टिव केस की न्यूनतम संख्या 1000 से ज्यादा हो, वहां पर gym, spa, cinema hall, banquet hall, restaurant भी और साथ ही सार्वजनिक जगहों पर 50% क्षमता के साथ ही लोगों को अनुमति मिलेगी। ऐसे में प्रदेश के सभी शासकीय, अर्धशासकीय, निजी ट्रस्ट आदि संस्थाओं, कंपनियों, ऐतिहासिक स्मारक, कार्यालयों, धार्मिक स्थलों, होटल, रेस्टोरेंट, औद्योगिक इकाइयों में तत्काल प्रभाव से कोविड हेल्प डेस्क भी बनाया जाएगा। तो यानी कि कहीं ना कहीं यूपी में भी एक बार फिर से वैसी ही पाबंदियां लौटती हुई लगती हुई नजर आ रही हैं जो अब से पहले लगी हुई थी। मामले क्योंकि यूपी में बहुत ज्यादा बढ़ने लगे हैं।